एपिसोड नंबर फाइव की स्टार्टिंग होती है और वान बाई रूम नंबर ट्वेल्व के अंदर एंटर होते हुए कहती है एक्सक्यूज मी कस्टमर ये वो वाइन है जो आपने ऑर्डर की थी। मैं इसे टेबल पर रख देती हूँ। फिर वो व्यक्ति वाइन की बोतल उठाता है और उसका ढक्कन नाइफ से खोलने लगता है और उस नाइफ को देखकर वान बाई मन में कहती है, अरे ये तो मेरा नाइफ है। और वो व्यक्ति और कोई नहीं चांग युआन होता है और उसे देखकर वान बाई गुस्से से आग बबूला होते हुए मन में कहती है, अरे ये मैंने जैसे की उम्मीद की थी कि मेरा नाइफ उसके ही पास है। और फिर वो उससे कहती है, ये मेरा नाइफ है और इसे मुझे वापस कर दो। फिर सिनन उसके पास जाता है और उससे कहता है, क्या तुम्हें ये नाइफ चाहिए? ये बहुत आसान है, बस अपने कपड़े उतारो। ये सुन वान भाई और चांग युआन शॉक्ड हो जाते हैं और फिर दो लड़के वान भाई के पास जाते हैं और उनमें से एक लड़का उससे कहता है, क्या तुम ये खुद नहीं कर सकती? और फिर सिनन कहता है, ठीक है तो फिर हम तुम्हारी मदद करते हैं। और फिर दूसरा लड़का उससे कहता है, जल्दी करो और इसे उतारो, क्या तुम नाइफ नहीं चाहती? तभी चांगयुआन उनसे कहता है, हे गाइस, क्या तुम्हारा पूरा काम हो गया है? और फिर वो खड़ा होता है और उस नाइफ को टेबल पर फेंक कर मार देता है और चिल्लाते हुए कहता है, सब शांत हो जाओ। और उसे ऐसा करता देख सभी लोग शॉक्ड हो जाते हैं और वहीं सीनन मन में कहता है, क्या हमने बहुत ज़्यादा कर दिया? और फिर चांगयुआन वान भाई के पास आता है और उससे कहता है, ये सिर्फ़ एक बकवास सा चाकू है, क्या ये तुम्हारे लिए खुद से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है? फिर वान भाई उससे कहती है, तुम ये नहीं समझ सकते। और फिर सीनन उन दोनों से कहता है, चलो भी यहाँ का माहौल अजीब मत बनाओ। और फिर वो वान भाई से कहता है, कैसे रहेगा कि तुम हमारे लिए गाना गाओ और उसके बदले हम तुम्हें ये नाइफ वापस कर देंगे। फिर वान भाई उससे माइक लेते हुए कहती है, अगर मैं गाना गाऊँगी तो क्या तुम मुझे मेरा नाइफ वापस कर दोगे? फिर चांगयुआन सोफे की तरफ़ जाते हुए कहता है, कम से कम तुम्हारे पास एक मौका है। फिर वान भाई कहती है, ठीक है तो फिर मैं गाना गाती हूँ। और फिर वो मन में कहती है, कम से कम ये कपड़े उतारने से तो बेहतर ही है। और वहीं सीनन चेयर अप करते हुए कहता है, आइए हमारे लिए गाना गाने के लिए उस खूबसूरत लड़की का स्वागत करें। फिर वान भाई गाना गाना शुरू करती है और उसकी आवाज़ सुन वहाँ बैठे सभी लोगों के कान के साथ बहुत कुछ फट जाता है। कुछ लोगों तो बेहोश हो चुके होते हैं और कुछ लोग मरने ही वाले होते हैं। और वहीं चांगयुआन काँप रहा होता है और फिर वान भाई का गाना खत्म हो जाता है और वो उनसे कहती है, गाइस क्या हुआ? तब चांगयुआन उनसे कहता है, ऐसा लगता है कि तुम अपने नाइफ के बदले हमारी ज़िंदगी चाहती हो हाँ? ये सुन वान भाई शर्मिंदा हो जाती है और फिर वो गुस्से से मन में कहती है, वो लोग तुम ही थे जिन लोगों ने मुझे गाना गाने के लिए कहा और मैंने अपनी तरफ़ से बेस्ट दिया है। और वही सिनन रोते हुए चांगयुआन से कह रहा होता है, चांगयुआन मेरी मदद करो। और फिर चांगयुआन वान भाई से कहता है, हे तुम इसे पियो और फिर मैं तुमको तुम्हारा नाइफ वापस कर दूँगा। और फिर वान भाई मन में कहती है, ऐसा लगता है कि मैं इसे अवॉइड नहीं कर सकती। और फिर वो चांगयुआन के पास जाकर उससे कहती है, यहाँ पर बहुत सारे विटनेसेस है तो अपनी बात याद रखना। और फिर वान भाई उस वाइन को पीने लगती है और वहीं सिनेन धीरे से चांगयुआन से कहने लगता है, वो काफ़ी ज़्यादा ईमानदार और आज्ञाकारी है, इससे पता चलता है कि वो सच में कितनी साहसी है। फिर चांगयुआन कहता है हम्म और फिर वो मन में कहता है, मैंने इस बार से भी ज़्यादा उसे साहसी होते हुए देखा है। और फिर वान भाई उस वाइन की बोतल को टेबल पर पटकती है और फिर वो नशे में हिलते हुए कहती है, मैंने पूरी खत्म कर दी। और फिर वो चांगयुआन के पास जाती है और उससे कहती है, लाओ मेरा नाइफ मुझे वापस करो। ये कहते ही वो बेहोश होकर चांगयुआन के ऊपर गिर जाती है और फिर चांगयुआन कहता है, मुझे लगता है कि मैं इसे हैंडल कर लूँगा। और फिर वो वान भाई को अपनी गोद में उठा लेता है और वहाँ से जाने लगता है और वहीं सिनेन चिल्लाते हुए कहता है, रुको, क्या तुम ऐसे ही जा रहे हो? और आज की रात एंजॉय करो चांगयुआन। और गाइस के साथ एपिसोड नंबर फाइव यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलता है आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।